Hello everyone, welcome to our math class. और आज की हमारी जो क्लास है वो है class 6 के लिए और चैप्टर का नाम है हमारा purnank. इस चैप्टर की हम पहले भी दो वीडियोस बना चुके हैं, वो आपको हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। आज हम जो purnank पर पढ़ाएंगे वो है संक्रियाओं का प्रयोग करके मान ज्ञात कीजिए। संक्रियाएं कौन सी? जो हमारे प्रगुण होते हैं। प्रगुण कौन से? क्रम विनिमय नियम, sahcharya niyam, Vitran Niyam, शून्य का प्रगुण। उन नियमों का प्रयोग करके आज हम कुछ सवाल हैं उनके मान ज्ञात करेंगे। पूर्णांकों के एक्सरसाइज के सवाल हैं वो। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हम आपसे बता देते हैं कि अगर आपको हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं, आपको पढ़ने में मज़ा आता है, तो आप प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे ही लाल कलर में सब्सक्राइब लिख रहा है, उसे दबा दीजिए और उसके पास ही एक घंटी का बटन है, उसे भी दबा दीजिए, ताकि जैसे ही हमारी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सुबह-सुबह आपके पास पहुंच जाए और आप अपनी पढ़ाई जारी रख सकें। चलिए अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहला सवाल है माइनस सात गुणा जीरो गुणा सत्तावन गुणा माइनस सत्तावन, इसका मान बताना है कितना होगा। तो मैं आपको बता दूं, शून्य का प्रगुण होता है कि शून्य की अगर किसी भी संख्या में गुणा कर देते हैं तो वो जीरो बन जाता है। भले ही इसमें तीन संख्याएं हैं जीरो के अलावा, पर शून्य एक ऐसी संख्या है जो गुणा करने पर सभी को अपने जैसा ही बना देती है, यानी कि शून्य। चाहे इसमें कितने ही सत्तावन लगा दो, कितने ही लाखों लगा दो, अगर गुणा जीरो कर दो तो वो जीरो हो जाती है। ठीक है, ये शून्य का प्रगुण है। खैर सवाल है चौदह सौ छप्पन गुणा छः सौ पच्चीस माइनस चार सौ छप्पन गुणा छः सौ पच्चीस। इसका मान अगर प्रगुण की सहायता से नहीं होता तो कैसे निकालते हैं हम? इसकी इसमें गुणा करते, इसकी इसमें गुणा करते और घटा देते। टाइम कितना लगता? दस मिनट, पंद्रह मिनट, आठ मिनट, पाँच मिनट, सबकी अपने अपने कैलकुलेशन करने की क्षमता के हिसाब से। पर प्रगुण का प्रयोग करके ये सवाल चुटकियों में दो मिनट में हो जाएगा। कैसे? सबसे पहले हम इसमें Vitran Niyam लगाएगा। Vitran Niyam क्या होता है वो बता देता हूँ आपको। Vitran Niyam होता है अंतर का, ए गुणा बी माइनस सी बराबर ए गुणा बी माइनस ए गुणा सी। तो ये वाला हिस्सा हमें इसमें दे रखा है, ठीक है। तो दोनों में जो चीज़ हमारी दोनों तरफ होती है उसे हम कहते हैं कॉमन लेना। तो हमने इसमें से 625 निकाल लिया बाहर, जैसे इसमें ए बाहर है तो 625 जब हमने इसमें से बाहर निकाल लिया, ब्रैकेट लगाया, तो जब 625 बाहर आ गया तो यहाँ कितना बचेगा? 1456 माइनस, जब ये यहाँ से बाहर आ गया तो यहाँ कितना बचेगा? 456। 1456 में से 456 गए तो बहुत आसानी से हम बता सकते हैं कितना बचेगा, 1000।
और जब एक हज़ार की गुणा करेंगे हम इसमें तो कुछ नहीं करना, केवल इसमें क्या आ जाएंगी तीन जीरो। मेरे ख्याल से दो मिनट भी नहीं लगा है हमें इसे हल करने में। तो प्रगुणों का यही फ़ायदा होता है, प्रगुणों की सहायता से हम सवालों को शॉर्ट में फटाफट से कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा अंतर का प्रगुण नियम, इस Vitran Niyam इसमें लगा है। तीसरा सवाल है, फटाक से देख लेते हैं। माइनस के एक सौ सत्तासी गुणा माइनस के चौवन प्लस माइनस के एक सौ सत्तासी गुणा माइनस के छियालीस। इस सवाल भी पिछले सवाल की तरह ही है। इसमें भी देखिए दोनों तरफ की संख्याओं में ये वाली संख्या दोनों में हमें दिख रही है, तो इसे ही हम निकाल लेते हैं बाहर, यानी कि कॉमन। ठीक, फिर अब एक छोटा ब्रैकेट यहाँ यूज हो रहा है, तो यहाँ हम फिर दूसरे नंबर का ब्रैकेट होता है मंझला। ब्रैकेटों का भी जो भी हम क्रम है वो भी आगे वाली हम वीडियोस में सीखेंगे, बोर्ड मास के सवाल, तो आगे वाली वीडियो तो हमारी ज़रूर देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। तो यहाँ कितना बचेगा माइनस के चौवन प्लस यहाँ कितना बचेगा माइनस के छियालीस। अब इससे पिछली वीडियो में हमने आपको पूर्णांकों का योगफल करना बताया था इस तरह के सवालों में। तो इस तरह के सवालों को जब इन्हें हम जोड़ेंगे, माइनस माइनस होता है, दोनों माइनस की संख्याएं हैं, माइनस माइनस प्लस होता है, पर चिन्ह माइनस का आता है, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस के सौ। और अब इन दोनों की गुणा करनी है, बीच में कोई निशान नहीं हो तो गुणा का मानते हैं, ये हो जाएगा माइनस के एक आठ सात और दो लगा लेंगे जीरो। कितनी आसानी से सवाल हल हो गया। अगला सवाल है अठारह हज़ार सात सौ चौंसठ गुणा निन्यानवे माइनस माइनस के अठारह हज़ार सात सौ चौंसठ। तो दोनों तरफ की संख्याओं में क्या कॉमन आ रहा है, ये संख्या दोनों तरफ है। ठीक है, तो इसे ही हम निकाल लेंगे बाहर, अठारह हज़ार सात सौ चौंसठ। तो यहाँ कितना बचेगा निन्यानवे माइनस, यहाँ पे अगर ये पूरी संख्या बाहर आ जाएगी तो यहाँ पर ऐसा नहीं कुछ नहीं बचेगा, यहाँ पर एक बचेगा और यहाँ मझला ब्रैकेट हम लगा लेंगे। ठीक है, हमने केवल ये बाहर निकाली है, इसका चिन्ह नहीं निकाला, इसका चिन्ह ज्यों का त्यों रहने दिया है ताकि अब ये माइनस माइनस हम प्लस कर सकें। तो अगली लाइन में क्या हो जाएगा, निन्यानवे माइनस माइनस हो गए प्लस एक, तो अठारह हज़ार सात सौ चौंसठ और ये जुड़ के हो जाएंगे हमारे सौ। ठीक है जी, और सौ की गुणा मैंने आपको बताई है, गुणा नहीं करनी होती, केवल दो जीरो इसके आगे हम लगा देंगे। ये सवाल हमारा हो गया। ठीक है, आगे का सवाल देखते हैं। अभी तक सारे सवालों में Vitran Niyam लगा या शून्य का प्रगुण लगा है, और ज़्यादातर Vitran Niyam के ही इसमें सवाल है। आगे वाला सवाल है हमारा पंद्रह हज़ार तीन सौ इकतालीस गुणा माइनस के दो प्लस माइनस के पंद्रह हज़ार तीन सौ इकतालीस गुणा अट्ठानवे। चलिए तो इन दोनों में क्या देख रहे हैं हम, दोनों संख्याओं में क्या है हमारा, ये है हमारी दोनों संख्याओं में कॉमन, तो इसे हम निकाल लेंगे बाहर। चिन्हों का इसमें ज़रूर ढंग से देखना होता है। फिर एक हम मझला ब्रैकेट लगा लेंगे, यहाँ बचेगा माइनस के दो प्लस यहाँ पर माइनस का चिन्ह इसका ऐसे ही रहेगा और अट्ठानवे इसके साथ बचेगा। समझ रहे हैं ना आप मैंने क्या किया है, मैंने केवल ये संख्या बाहर निकाली है, इसका चिन्ह अंदर ही रखा है, तो चिन्ह अकेला तो रहेगा नहीं, उसके साथ माइनस हमने एक हमने लिख दिया है। इसकी इसमें गुणा कर देंगे, जब एक की किसी भी चीज़ में गुणा करते हैं तो वही संख्या आती है, तो ये हो जाएगा माइनस प्लस के माइनस अट्ठानवे, अट्ठानवे का अट्ठानवे होते हैं। अब क्या करेंगे, जब माइनस माइनस क्या होते हैं प्लस, ये दोनों हम जोड़ देंगे और चिन्ह लगा देंगे माइनस का, ये हो जाएंगे माइनस के सौ। और अब इसके इन दोनों के बीच कोई निशान नहीं तो दोनों गुणा कर दो, प्लस और माइनस हो गए माइनस पंद्रह तीन सौ इकतालीस और दो लगा देंगे जीरो, ये हमारा हो गया उत्तर। ठीक है, इसमें भी Vitran Niyam ही लगा है जोड़ का। अगला सवाल है, इसे केवल मान ज्ञात करना है, इसमें किसी नियम का यूज नहीं होगा। तो माइनस के आठ गुणा, इसमें जो मझले ब्रैकेट के अंदर जो इसे करली ब्रैकेट कहते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में मझला ब्रैकेट मतलब बीच का, इसे हम आगे वाले एक्सरसाइज में पढ़ेंगे। अंदर वाली पूरी संख्याओं को हल करना है, तो कैसे हल करेंगे, देखिए ये वाली संख्या और ये वाली संख्या तो प्लस की है, ये वाली संख्या ये वाली संख्या है माइनस की। तो इन सवालों को हल करने के लिए क्या करते हैं, प्लस वाले को अलग जोड़ते हैं, माइनस वाले को अलग जोड़ते हैं। इन दोनों को हमने जोड़ा तो ये आ गया एक सौ आठ, इन दोनों को जोड़ा तो ये आ गया हमारा अड़तालीस। बीच में माइनस लगाएंगे क्योंकि एक संख्या प्लस की एक संख्या माइनस की। अब इन दोनों को हमें क्या करना है, घटाना है, घटा के बचेगा ये साठ, और अब सीधे सीधे गुणा कर दो तो माइनस के चार सौ अस्सी आ गया इसका उत्तर। ठीक है, ये इतने छः सवाल थे हमारे प्रगुणों के जो कि हमने सीखे हैं। अब आपकी पुरानी प्रैक्टिस के लिए कुछ और सवाल मैंने लिखे हैं ताकि आपका थोड़ा रिवीजन हो जाए, थोड़ा माइंड भी आपका शार्प हो जाए। तो हमारा सवाल है कि मिलान कीजिए, हमें क्या करना है, मिलान करना है। इस तरफ हमारी छः संख्याएं लिखी हुई हैं और छः इनके उत्तर हैं। इसका हम मिलान कैसे करेंगे, देखिए तीन की जब माइनस के दो में गुणा करेंगे तो गुणा करने पर क्या होता है, केवल इनके जो चिन्ह होते हैं वो मिलने होते हैं, प्लस और माइनस मिला के होता है माइनस, तो ये मिलेगा माइनस के छः से। ठीक, ऐसी माइनस के चार गुणा माइनस के पाँच, तो माइनस माइनस हो गया प्लस, बड़ा छोटा कुछ देखा नहीं जाता इसमें, ये प्लस के बीस से जाने के उसके नीचे वाले से मिल जाएगा।
माइनस के छः की चार में करेंगे तो आएगा माइनस के चौबीस, क्योंकि माइनस और प्लस होते हैं माइनस छः चौक चौबीस, तो ये उससे नीचे वाले से मिल जाएगा। सात और पाँच सीधी सीधी गुणा, दोनों प्लस की संख्याएं हैं तो सात पंजे हो गए पैंतीस। माइनस आठ माइनस तीन आठ या चौबीस होते हैं और माइनस और माइनस प्लस हो गए तो प्लस के चौबीस। पाँच गुणा माइनस तीन तो पाँच तिया होते हैं पंद्रह, तो ये हो गए माइनस के पंद्रह। अब कौन सी संख्या बची है? कोई सी नहीं बची, सबके उत्तर मिल गए हैं। तो आज के क्लास में हमने केवल आपको इतना ही पढ़ाया है, आप इसे ढंग से रिवाइज कर लें। अगली क्लास इस चैप्टर की बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, बोर्ड मास के सवाल उस वीडियो से शुरू होने वाले हैं, तो हमारी अगली क्लास मिस मत कीजिएगा। आज की क्लास तो फिलहाल यहीं ख़त्म होती है। Thank you.